किसी भी Android phone में पासवर्ड कैसे लगाते हैं, उसके लिए हमें फ़ोन के सेटिंग में जाना होता है और सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे करेंगे, नीचे पर्सनल के पास में आकर यहाँ सिक्योरिटी जो लिखा हुआ है सिक्योरिटी पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर देख रहे हैं स्क्रीन लॉक लिखा हुआ है, स्क्रीन लॉक पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर स्वाइप यानी स्वाइप वाला भी आया हुआ है, जो स्वाइप जो सीधा डायरेक्ट ऐसा स्लाइड करने से खुल जाता है वो, और पैटर्न, पैटर्न आया है, पिन है, आप पासवर्ड है। तो आप जो लॉक लगाना चाहते हो वो लॉक लगा सकते हैं। हम, हम पैटर्न लगा के दिखाएंगे आपको। अगर आपको पिन यानी कोई नंबर डालना है तो नंबर वाला ये इससे कर सकते हैं, या कोई पासवर्ड यानी लंबा कुछ पासवर्ड बनाना है तो इससे आप कर सकते हैं। हम अभी फ़िलहाल में पैटर्न लॉक बनाकर आपको दिखाएंगे, इसलिए हम पैटर्न पर क्लिक करेंगे। अब जो लॉक बनाना है हमें यहाँ पर ड्रॉ कर लेना है यानी बना लेना है, और उस लॉक को याद रखना है, सेम उसी लॉक को फिर से हमें बनाना होता है, इसलिए याद रखना है, ठीक है। तो हम अभी लॉक बनाएंगे, ये लॉक हम बना लिए, ठीक है। ये लॉक बनाने के बाद आपको कंटिन्यू यहाँ करना है, फिर से आपको एक बार और मांगेगा, फिर से एक बार और कर देना है, और लॉक ध्यान रखें, याद रखें, ठीक है। ये आप कंफर्म करने के लिए हमको बता रहा है, कंफर्म कर दिए। कंफर्म कर देने के बाद ये लॉक बन चुका है। अब यहाँ पर डन लिखा, डन करने के लिए आ रहा है, तो हम यहाँ पर डन कर देंगे। ये डन हो गया मेरा। अब जैसे देख रहे हैं स्क्रीन लॉक है अभी पैटर्न, स्क्रीन लॉक हम लोग का मेरा फ़ोन का भी पैटर्न है। अब आपको हम इसको बैक करके दिखा देते हैं कि लॉक लगा हुआ है कि नहीं। कर दिए। अच्छा, अब, अब हम लॉक खोलेंगे, ठीक है। ये लॉक गलती है, ठीक है, ये लॉक हमसे नहीं हुआ, मेरा लॉक था ये, खुल गया। So thank you very much. यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को शेयर कीजिए।